Welcome to TarunIAS, my name is Rohit Kumar. इस सप्ताह की एक सबसे बड़ी खबर के बारे में आज हम जानेंगे। GreenHydrogenCar क्या है, GreenHydrogenCar, इसकी चर्चा हम करेंगे। हम सभी को पता है कि हाल फिलहाल में केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी 30 मार्च 2022 को GreenHydrogen से चलने वाली GreenHydrogenCar से संसद पहुंचे। बता दें कि इस कार का नाम मिराई है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी का कहना है कि पेट्रोल, डीजल एवं गैस की कीमतें लगातार बढ़ रही है। भारत पेट्रोल डीजल को आयात करता है तथा पेट्रोल डीजल से प्रदूषण भी बहुत ज्यादा होता है। बता दें कि यह भारत में अपनी तरह की पहली कार है जो GreenHydrogen से चलेगी। पायलट प्रोजेक्ट के अंतर्गत केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी 30 मार्च 2022 को कार में अपने आवास से संसद भवन पहुंचे और इस दौरान स्वच्छ ईंधन पर चलने वाली यह कार लोगों के आकर्षण का केंद्र बना रहा। उन्होंने कहा था कि राजधानी दिल्ली में जल्द ही वे ग्रीन एनर्जी से चलने वाली कार की सवारी करते हुए दिखेंगे। नितिन गडकरी ने क्या कहा इस पर, इस बात की भी हम चर्चा करते हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि यह कार पूरी तरह से पर्यावरण के अनुकूल है, इससे किसी तरह के प्रदूषण नहीं फैलता। गडकरी ने यह भी कहा कि यह कार भारत का भविष्य है। उन्होंने कहा कि पेट्रोल और डीजल इंजन वाली कारों से काफी प्रदूषण फैलता है, लेकिन हाइड्रोफ्यूल सेल कार से बिल्कुल भी प्रदूषण नहीं होता है। अब सबसे बड़ी बात तो यह है कि यह हाइड्रोजन कार पर्यावरण संरक्षण का बढ़ावा कैसे देगा, इस बात का भी एक संदर्भ बनता है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के अनुसार यह एक महत्वपूर्ण पहल होगा कि जीवाश्म ईंधन पर निर्भरता को कम करना और स्वच्छ ऊर्जा एवं पर्यावरण संरक्षण को बढ़ावा देने में ये कार बहुत ही मदद करेगी। इस तरह साल 2047 तक भारत को ऊर्जा आत्मनिर्भर बनाएगी ये कार। केंद्रीय मंत्री ने GreenHydrogen उत्पादन हेतु 3000 करोड़ रुपए के मिशन की भी साथ में घोषणा की। चलिए एक नजर डालते हैं GreenHydrogenCar पर। इस कार को टोयोटा कंपनी के पायलट प्रोजेक्ट के तरह बनाया गया है। इस कार में एडवांस फ्यूल सेल लगाया गया है। यह एडवांस सेल ऑक्सीजन एवं हाइड्रोजन के मिश्रण से बिजली पैदा करता है। कार इस बिजली से चलती है। उत्सर्जन के रूप में इस कार से केवल पानी निकलता है। GreenHydrogen भारत की ऊर्जा क्षेत्र को आत्मनिर्भरता बनाने हेतु कुशल और पर्यावरण के अनुकूल है। बता दें कि GreenHydrogen पानी या ऑर्गेनिक वेस्ट से बनता है। टोयोटा ने इस कार के लिए hydrogen waste fuel cell system को विकसित किया है। दरअसल ये भी एक इलेक्ट्रॉनिक्स गाड़ी की ही तरह है जो हाइड्रोजन के प्रयोग कर चलाया जाता है, जिसमें इलेक्ट्रोसिटी जिससे इलेक्ट्रिसिटी बनती है। इसके फ्यूल टैंक से हाइड्रोजन की सप्लाई फ्यूल सेल स्टैक को भी की जाती है। यह कार चारों तरफ हवा के मौजूद ऑक्सीजन को खींचती है और फिर इन दोनों गैसों के केमिकल रिएक्शन से पानी अर्थात H2O एवं बिजली जनरेट होती है। बिजली का इस्तेमाल कार को चलाने में होता है, जबकि पानी साइलेंसर से बाहर आ जाता है। तो ये था आपका GreenHydrogenCar, जो इस साल की एक इस सप्ताह की सबसे बड़ी खबर थी। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं और इसी प्रकार से इस चैनल पर आप बने रहें। धन्यवाद।